धन्यवाद बास्केटबॉल समझाने का मौका हमको देने के लिए। शुरू करते हैं बास्केटबॉल क्या है। इमेजिन करो आपके पास एक बास्केट है और आपके पास एक बॉल है, आप क्या करोगे? क्या करोगे? बॉल को बास्केट में डालोगे, वही बास्केटबॉल है। लेकिन ये जो बास्केट है बास्केटबॉल गेम में, ये 10 फुट की ऊंचाई पे होता है। तो अगर आपकी हाइट कम है, मेरी तरह 6 फुट की हाइट है, तो फिर आपको बॉल बास्केट के अंदर थ्रो करनी पड़ेगी और बास्केट की साइज बॉल से थोड़ी सी बड़ी है तो ये काफ़ी मुश्किल होता है। लेकिन अगर आपकी हाइट लंबी है, आप लंबे हो, तो फिर आप जंप करके भी बॉल को बास्केट में डाल सकते हो। यहाँ पे आप देख रहे हैं बास्केटबॉल का कोर्ट। तो बास्केटबॉल का कोर्ट दो हाफ में डिवाइडेड होता है, दोनों हाफ एक जैसे होते हैं। तो एक टीम में पाँच प्लेयर होते हैं और बाकी के जो सब्सटीट्यूट प्लेयर है वो कोर्ट के बाहर। ये पाँच प्लेयर दूसरी टीम के पाँच प्लेयर्स के खिलाफ खेलते हैं और दूसरी टीम के भी प्लेयर सब्सटीट्यूट एरिया में बैठते हैं। तो बास्केटबॉल खेल का जो पर्पस है वो ये है कि आपको बॉल बास्केट में डालनी है। तो ब्लैक टीम को बॉल व्हाइट टीम के बास्केट में डालनी है और फिर व्हाइट टीम को बॉल ब्लैक टीम के बास्केट में डालनी है। तो जब बॉल बास्केट में जाती है तो पॉइंट मिलते हैं। कितने पॉइंट मिलते हैं वो डिपेंड करता है आप कहाँ से बॉल को बास्केट में डाल रहे हैं। अगर आप ये हाईलाइटेड एरिया है जो ब्लिंक कर रहा है, इसके बाहर कहीं से भी अगर बॉल को बास्केट के अंदर डालेंगे तो आपकी टीम को मिलेंगे तीन पॉइंट। अगर आप इस ग्रीन एरिया के अंदर से कहीं से भी बॉल को बास्केट के अंदर डालेंगे तो आपको मिलेंगे दो पॉइंट। इसके अलावा एक स्पेशल सिचुएशन होती है जिसको कहते हैं फ्री थ्रो। उस फ्री थ्रो के अंदर जो प्लेयर है वो ग्रीन बॉक्स के अंदर सिंपल खड़ा होगा और बाकी सारे प्लेयर अपनी अपनी पोजीशंस ले लेंगे और इस प्लेयर्स को शॉट लेने का मौका मिलेगा। जैसे ये प्लेयर शूट करता है और बॉल अगर अंदर जाती है तो उसको बोलते हैं एक पॉइंट। तो हमने क्या सीखा, अगर इस एरिया के बाहर से कहीं से भी डायरेक्ट शूट किया और बॉल अंदर गई तो तीन पॉइंट, और अगर इस एरिया के अंदर से कहीं से शूट किया तो दो पॉइंट, और जब फ्री थ्रो होगा तब एक पॉइंट। अब बात करते हैं कि प्लेयर्स बॉल को बास्केट में कैसे डाल सकते हैं। जब बॉल उनके पास है तो वो क्या-क्या कर सकते हैं बॉल के साथ। जब बॉल प्लेयर के पास है तो या तो वो बॉल को अपने हाथ से फ्लोर पे बाउंस करते करते कहीं भी जा सकते, इसको बोलते हैं ड्रिबल। या फिर जो प्लेयर है वो अपने किसी भी टीममेट को बॉल डायरेक्टली पास कर सकते हैं और उसको बोलेंगे पास। या फिर जब प्लेयर के पास बॉल है तो वो डायरेक्टली बास्केट के अंदर बॉल को शूट कर सकते हैं, उसको बोलते हैं शूट। तो किसी भी टाइम जब बॉल प्लेयर के पास है या तो वो ड्रिबल कर सकते हैं या पास कर सकते हैं या फिर शूट कर सकते हैं। ये तीन ऑप्शन हमेशा प्लेयर के पास रहते हैं। अब बात करते हैं गेम के शुरुआत की, गेम शुरू कैसे होता है। तो एक टीम के सारे प्लेयर एक तरफ, दूसरी टीम के सारे प्लेयर दूसरी तरफ। इस सर्कल के अंदर एक टीम का एक प्लेयर खड़ा होगा, दूसरी टीम का एक प्लेयर खड़ा होगा और रेफरी बॉल को टॉस करेगा। उसके बाद गेम ऑन है, दोनों प्लेयर जंप करेंगे और बॉल पास करेंगे। तो देखते हैं यहाँ क्या होता है। रेफरी ने बॉल टॉस की है और ब्लैक और व्हाइट प्लेयर ने जंप किया है। ब्लैक प्लेयर ने अपने टीममेट को पास दिया और ये <laughs> क्या हो गया, बहुत फास्ट हुआ। तो मैं इसको स्लोली ब्रेक डाउन करूंगा कि यहाँ पे हुआ क्या है। तो देखते हैं, ball ball toss, black team के प्लेयर ने जंप किया और अपने टीममेट को पास कर दिया। अब क्योंकि बॉल ब्लैक टीम के प्लेयर के पास है, व्हाइट टीम का एक प्लेयर उसके पास जाएगा, उसको ब्लॉक करेगा ताकि वो आगे ना आ पाए। अब आप देखेंगे ब्लैक टीम का ये प्लेयर जो है ये बास्केट के पास जाने की कोशिश कर रहा है, तो इसका इंटेंशन है कि ये कहीं से अंदर की तरफ आके पास में चला जाए, बट जो व्हाइट टीम का प्लेयर है ये उसको डिफेंड करेगा, ये उसको बास्केट के पास नहीं आने देगा। सेम आप यहाँ पे देख सकते हैं ये प्लेयर इसको डिफेंड कर रहा है, क्योंकि जितना बास्केट से दूर रहेंगे ब्लैक टीम उनके लिए बॉल को बास्केट में डालना उतना मुश्किल होगा। यहाँ पे देख सकते हैं एक और प्लेयर ने इसको, इसको कवर किया है और ये वाला प्लेयर ने थोड़ा सा स्पेस बना के अंदर चला गया है। अब यहाँ पे क्या-क्या हो सकता है, यहाँ पे जो ब्लैक टीम का प्लेयर है ये ड्रिबल करके आगे जा सकता है और शूट ले सकता है। अगर फिर से देखिए, इसने जो शूट लिया है इस एरिया के बाहर से लिया है, तो यहाँ पे उसको थ्री पॉइंट्स मिलेंगे, राइट। या फिर ये क्या कर सकता था, ये प्लेयर आगे जाता और अपने टीममेट को पास किया, और अब इस टीममेट ने क्योंकि बास्केट किया और ये इस एरिया के अंदर है तो इसको मिलेंगे टू पॉइंट्स। तो यहाँ पे दो ऑप्शन है, या तो ये प्लेयर ड्रिबल करते करते डायरेक्टली शूट कर ले थ्री पॉइंट्स, या फिर ड्रिबल करके किसी को पास करे और फिर वो शूट कर सकते हैं। एक बार ब्लैक टीम ने बॉल को शूट कर दिया, बास्केट में चली गई, तो अब बॉल आएगी व्हाइट टीम के पास और व्हाइट टीम इस एरिया के बाहर खड़ी होगी और यहाँ से अपने प्लेयर्स को पास देगी और अब व्हाइट टीम ट्राई करेगी बॉल को बास्केट में डालने के लिए। अब हमको समझना ज़रूरी है कि वायलेशन क्या होता है। बहुत टाइप के वायलेशन होते हैं बास्केटबॉल में। पहला वायलेशन है 24 सेकेंड रूल, जिसको कहते हैं शॉट क्लॉक वायलेशन। अभी व्हाइट टीम जब गेम स्टार्ट करेगी उनके पास 24 सेकंड है, 24 सेकंड में उसको एक शूट अटेम्प्ट करना है, यानी एक बार बॉल को इस बास्केट के अंदर डालने की कोशिश करनी है। अगर नहीं की उन्होंने तो फिर बॉल ब्लैक टीम के पास आ जाएगी। दूसरा है एट सेकेंड रूल। अगर आठ सेकंड में, क्योंकि व्हाइट टीम इस तरफ आ रही है, अगर आठ सेकंड में व्हाइट टीम इस लाइन के इधर नहीं आई, यानी कोर्ट के इस हाफ में नहीं पहुंची, तो वो एट सेकेंड रूल वायलेशन होगा। उस केस में भी बॉल ब्लैक टीम के पास जाएगी। फाइव सेकेंड रूल हो गया। फाइव सेकेंड रूल ऐसा है कि जिस प्लेयर के पास बॉल है वो पाँच सेकेंड से ज़्यादा बॉल को अपने हाथ में रख के खड़े नहीं रह सकता। उसको पाँच सेकेंड के अंदर अंदर या तो मूव करना है, ड्रिबल करना है, या पास करना है, या शूट करना है। अगर उसने पाँच सेकंड तक बॉल लेके खड़े रहे तो फिर उस प्लेयर का वायलेशन हो जाएगा और बॉल ब्लैक टीम के पास जाएगी। थ्री सेकेंड रूल वायलेशन ये है कि जो अटैकिंग टीम है, यहाँ पे वाइट है, अगर वाइट टीम इधर बास्केट करना चाह रही है तो वाइट टीम का प्लेयर इस एरिया में तीन सेकंड से ज़्यादा खड़े नहीं रह सकता। अगर तीन सेकंड से ज़्यादा खड़े रहता है तो ये लेन वायलेशन होगा, तो इस प्लेयर को तीन सेकंड के अंदर अंदर बाहर जाना होगा। ये प्लेयर आ सकता है बट फिर इसको भी तीन सेकंड के अंदर बाहर जाना पड़ेगा। तो वाइट टीम का कोई भी प्लेयर इस एरिया में थ्री सेकंड से ज़्यादा नहीं रह सकता, वरना लेन वायलेशन हो जाएगा। अब बात करते हैं एक और वायलेशन की। अगर आप दोनों हाथ यूज करके बॉल को बाउंस करते हुए मूव कर रहे हैं तो ये होता है डबल ड्रिबल, ये अलाउड नहीं है। आप एट अ टाइम बॉल को एक ही हाथ लगा के बाउंस करते हुए आगे जा सकते हैं। आप राइट हैंड से बाउंस करके लेफ्ट में ले सकते हैं, लेफ्ट से बाउंस करके राइट में ले सकते हैं, लेकिन दोनों हाथ टच करके बाउंस किया और फिर दोनों हाथ लगाए, इस तरीके से किया तो वो डबल ड्रिबल है, वो अलाउड नहीं है। इसके अलावा अगर आप बॉल को लेके तीन से ज़्यादा कदम लेते तो वो ट्रैवलिंग कहलाती, वो भी अलाउड नहीं है, वो भी वायलेशन है। इन केस में भी अगर आपने ऐसा किया तो बॉल आपके ऑपोजिट टीम को चली जाएगी। अगला केस है कि आपके ओपोनेंट टीम ने बॉल को शूट किया और वो रिंग पे और आपने उसको बाहर निकालने की कोशिश की तो वो है बास्केट इंटरफेरेंस, वो अलाउड नहीं है। अगर बॉल रिंग के ऊपर है और मूव हो रही है तो आप उसको टच नहीं कर सकते। ये एक ऐसा केस है, मैं हमेशा सोचता था कि अगर मेरा एक प्लेयर है जो बहुत लंबा है और जैसे ही कोई भी प्लेयर शूट कर रहा है वो खड़े होकर उसको रोक देगा तो कभी स्कोर ही नहीं होगा। इसके बारे में मैं बहुत सोचता हूँ, लेकिन ये अलाउड नहीं है। अगर बॉल बास्केट में जा रही है और आपके प्लेयर ने जंप करके रोकी है, वो कहलाता है गोल टेंडिंग, अलाउड नहीं है। नीचे जाती हुई बॉल बास्केट के अंदर उसको आप हाथ से नहीं रोक सकते, ये केस अलाउड है। अगर आप बास्केट कर रहे हैं और बॉल ऊपर की दिशा में जा रही है तो फिर आप जंप करके उसको रोक सकते हैं, ये अलाउड है। बट नीचे आती हुई बॉल जो बास्केट के अंदर जा रही है उसको आप जंप करके नहीं रोक सकते, ये भी वायलेशन है। इस केस में भी बॉल आपके ओपोनेंट को जाएगी। अब बात करते हैं फ्री थ्रो की। फ्री थ्रो में एक पॉइंट मिलता है। तो फ्री थ्रो में क्या होता है कि आपका एक प्लेयर इस ग्रीन बॉक्स के अंदर खड़ा होगा और जो वाइट टीम के प्लेयर है, क्योंकि ब्लैक टीम इधर ट्राई कर रही है फ्री फ्री शूट, तो वाइट टीम के तीन प्लेयर्स अलाउड होंगे, वो इन मार्क्स के बीच में खड़े होते हैं, और ब्लैक टीम के दो प्लेयर्स अलाउड है। तो ब्लैक के दो, वाइट के तीन प्लेयर अलाउड है, बाकी सारे प्लेयर इस एरिया के बाहर खड़े होंगे। और फिर यहाँ पे ब्लैक प्लेयर को बॉल दे दी गई है, वो अपना टाइम लेके एक सिंपल फ्री थ्रो अलाउड कर सकता है, कोई उसे रोक नहीं रहा है। तो क्योंकि वो फ्रीली खड़े होके आराम से यहाँ से शूट कर रहा है, उसको फ्री थ्रो बोलते हैं। अगर ये हो गया तो इसको एक पॉइंट मिलेगा। तो फ्री थ्रो कब देते हैं, राइट? अगर गेम खेलते खेलते इस एरिया के बाहर से शूट किया तो थ्री पॉइंट मिलते हैं, इसके अंदर से शूट किया तो टू पॉइंट मिलते हैं। तो ये फ्री थ्रो कब देते हैं? फ्री थ्रो तब देते हैं जब कोई फाउल होता है। तो फाउल कैसे होता है उसको समझना जरूरी है। चलो बात करते हैं फाउल की।
यहाँ पे दो प्लेयर्स है, ऑफेंस और डिफेंस। तो जिस प्लेयर के पास बॉल है उसको हम बोलेंगे ऑफेंस, और जो प्लेयर के पास बॉल नहीं है वो है डिफेंस। तो आप इमेजिन करिए एक वर्टिकल एरिया, सिलेंडर सा इमेजिन करिए जहां पे प्लेयर है उस वो उसका जोन हो गया और सेम डिफेंसिव प्लेयर का जोन हो गया। तो अगर ऑफेंसिव प्लेयर डिफेंसिव प्लेयर के जोन में गया तो ऑफेंस टीम ने फाउल किया है, उनके अगेंस्ट फाउल होगा। और अगर डिफेंसिव प्लेयर ऑफेंसिव प्लेयर के जोन में गया तो फिर वो डिफेंस पे फाउल होगा। तो अगर डिफेंस ने फाउल किया है तो ऑफेंस टीम को फ्री थ्रो मिलेगा, और अगर ऑफेंस टीम ने फाउल किया है तो फिर डिफेंस टीम को फ्री थ्रो मिलेगा। अब एक सिनेरियो इमेजिन करते हैं, यहाँ पे ब्लैक प्लेयर के पास बॉल है और वो शूट लेने की कोशिश कर रहा है और वाइट टीम का प्लेयर आया और उसने जंप लेके हाथ मारा ब्लैक प्लेयर पे, फाउल हो गया, तो क्या होगा? तो इस केस में देखिए, क्योंकि बॉल अंदर चली गई तो थ्री पॉइंट्स मिलेंगे, बॉल अंदर गई और वो इस एरिया के बाहर थी तो थ्री पॉइंट मिलेंगे, प्लस क्योंकि वाइट प्लेयर ने ब्लैक प्लेयर पे फाउल किया है तो फ्री थ्रो मिलेगा। अब कितने फ्री थ्रो मिलेंगे उस वो डिपेंड करता है क्या हुआ है। अगर तीन पॉइंट अटेम्प्ट कर रहा था प्लेयर और बास्केट हो गया तो सिर्फ एक फ्री थ्रो मिलेगा। अगर थ्री पॉइंट अटेम्प्ट कर रहा था और बास्केट नहीं हुआ तो फिर three point three free throws मिलेंगे। सेम चीज टू पॉइंट के साथ है, अगर प्लेयर टू पॉइंट अटेम्प्ट कर रहे हो और बास्केट हो गया तो एक फ्री थ्रो मिलेगा, और अगर बास्केट नहीं हुआ तो दो फ्री थ्रो मिलेंगे। इसके अलावा अगर कोई भी टेक्निकल फाउल करता है तो एक फ्री थ्रो मिलता है, और अगर कोई फ्लैग्रेंट फाउल करता है तो उसको दो फ्री थ्रो मिलते हैं। टेक्निकल फाउल मतलब छोटा मोटा फाउल है, फ्लैग्रेंट फाउल मतलब बहुत ही खराब फाउल है, तो दो फ्री थ्रो मिलते हैं। जो बास्केटबॉल है वो चार क्वार्टर में खेला जाता है और हर क्वार्टर को 12 मिनट के लिए खेला जाता है, और हर क्वार्टर में पांचवें फाउल के बाद अगर किसी ने भी फाउल किया तो दो फ्री थ्रो दिए जाएंगे, और ये पांच फाउल पूरे टीम के। तो ये जो भी रूल मैंने बताया ये एनबीए के रूल्स है। आप जिस लीग में खेल रहे हो उसका थोड़ा अलग रूल हो सकता है। हो सकता है आपके चार क्वार्टर दस मिनट के हो, हो सकता है सातवें फाउल के बाद कोई फाउल किया तो फ्री थ्रो मिले, तो वो आपको अपने लीग का देखना पड़ेगा क्या रूल्स है आपके लीग के। अब हम बात करते हैं गेम प्ले की, बास्केटबॉल गेम प्ले। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हॉर्नेट्स टीम है जिसके चार पॉइंट है, जो कि ये पर्पल या वायलेट ड्रेस में, और जो ब्लू टीम है गोल्डन स्टेट उनके आठ पॉइंट्स है। तो स्कोर आप टॉप पे देख सकते हैं। ये जो सेकंड है ये दिखा रहा है कौन सा क्वार्टर चल रहा है। टोटल चार क्वार्टर होते हैं तो ये सेकंड क्वार्टर चल रहा है। 150 दिखा रहा है कि सेकंड क्वार्टर में एक मिनट और 50 सेकंड बचे हैं। टोटल 12 मिनट होते हैं, क्लॉक 12 से कम होते होते 1 मिनट 50 सेकंड पे आ गई। और ये 24 सेकंड है शॉट क्लॉक वायलेशन। तो 24 सेकंड में इस ब्लू और येलो टीम को जाके बॉल को एक बार शूट करना है बास्केट पे, अदरवाइज ये एक वायलेशन होगा।
ब्लू टीम ने पास किया अपने प्लेयर को और ये प्लेयर ड्रिबल कर रहे हैं और यहाँ पे शूट लिया है बट बॉल अंदर नहीं गई। अब वायलेट टीम के पास बॉल है, वायलेट टीम ड्रिबल करते हुए आ रही है और वायलेट टीम ने किया टू पॉइंटर। वायलेट टीम का स्कोर हो गया है फोर से सिक्स। बॉल ब्लू टीम के पास, ब्लू टीम का प्लेयर ड्रिबल करते हुए जा रहे हैं और ब्लू टीम ने पास किया है, फिर से ड्रिबल करते हुए एक और पास किया है, वो अंदर जाना चाह रहे बट उनको जगह नहीं मिल रही है। देखते क्या ये प्लेयर पास जा सकते हैं। यहाँ पे क्लियर जगह मिली और यहाँ पे थ्री पॉइंट शूट किया बट बॉल अंदर नहीं गई, कोई पॉइंट नहीं। वापस से बॉल वायलेट टीम के पास है, वायलेट टीम अटैक करते हुए और ये क्या ब्लू टीम ने बॉल छीन ली है वायलेट टीम से। ब्लू टीम जा रही है शूट लेने और इन्होंने टू पॉइंटर ले लिया, इनका स्कोर हो गया है टेन पॉइंट। तो इस तरह से बास्केटबॉल गेम है, बहुत ही फास्ट गेम है, बहुत ही डायनेमिक गेम है, बहुत ही मज़ेदार गेम है। उम्मीद करते हैं अब आप बास्केटबॉल का भरपूर आनंद उठा सकते हैं और आप इतने दिलदार है, कमेंट में बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा, पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए क्योंकि हम नए-नए खेल आपको समझाते रहेंगे। अगर आपका कोई दोस्त है जिसे बास्केटबॉल सीखना है तो उसको ये वीडियो शेयर कर दीजिए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। ओ ये ये तो कहावत थोड़ी गलत हो गई, बट कोई बात नहीं यार, जीवन में गलती होती है। आप जब गेम खेलेंगे तो भी गलती होगी, जीवन में गलती होती है बट आगे बढ़ते रहना चाहिए। आप सब्सक्राइब करें ताकि हम भी आगे मिलते रहे। धन्यवाद।